अस्सलाम वालेकुम। poem sunning की exercise बी का क्वेश्चन नंबर फोर है। Try to put these in order of size from small to large. इन अल्फाज को आपने स्मॉल से शुरू करना है और लार्ज तक लेके जाना है, यानी स्टेप बाय स्टेप इनमें से सबसे छोटा वर्ड कौन सा है, जिस तरह हम नंबर्स को लिखते हैं असेंडिंग ऑर्डर में, इस तरह इनको तरतीब देना है। सबसे पहले लिखा हुआ है पैलेस, कॉटेज, कैस्टल और हाउस। तो हमने इसको इस तरह लिखना है। कॉटेज जो कि घर से छोटा होता है, इसलिए पहले कॉटेज को लिखा है, फिर हाउस, कैस्टल और फिर पैलेस। और चूँकि ये छोटे तरतीब वार लिखे हुए हैं, इसके बाद देखें बेबी, बॉय, जेंट और मैन। तो हम इसे लिखेंगे बेबी, बॉय, मैन और जेंट। इसके बाद है बीटल, मॉस्किटो, फ्रॉग, माउस। तो सबसे पहले हमने लिखना है मॉस्किटो, बीटल, फ्रॉग और देन माउस। लास्ट में है ईगल, रॉबिन, ऑल, ऑस्ट्रिच। तो सबसे छोटा है रॉबिन, फिर ऑल, फिर ईगल और ऑस्ट्रिच। नेक्स्ट क्वेश्चन है add an apostrophe to the words in the following only where one is needed. जहाँ इसकी ज़रूरत है अपोस्ट्रोफी कॉमे की, वहाँ इसको लगाना है, और जहाँ इसकी ज़रूरत नहीं वहाँ नहीं लगाना। फर्स्ट पे है I can see the owls looking at me. तो यहाँ जो है इसकी ज़रूरत नहीं है, कहीं भी किसी भी लेटर के साथ, किसी भी वर्ड के साथ अपोस्ट्रोफी कॉमे की ज़रूरत नहीं। इसके बाद है let's, let's see if he lets us in. अगर देखें इसमें यहाँ लेट है तो इसके साथ अपोस्ट्रोफी कॉमा लगा कर फिर एस लगाना है। और फिर इसके बाद नीचे है has signed the letter yours truly. तो यहाँ भी आपने हैज़, हैज़ लिखा हुआ है, एच ई एस जोड़ के लिखा हुआ है, इसको आपने ही के बाद अपोस्ट्रोफी कॉमा देन एस लिखना है। It's not standing up, it's on its side. और यहाँ इट्स के साथ हमने कॉमा लगाना है। और फिर नीचे है that hat's not hairs it's yours. यहाँ भी इट्स को हमने अपोस्ट्रोफी कॉमा लगा के तो इसे लिखना है।
इसके बाद है एक्सरसाइज ई का क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ हमने लिखना है, एक अपने पसंदीदा मौसम को लिखना है, उसे डिस्क्राइब करना है कि आपके ख़्याल में कौन सा मौसम अच्छा है और कौन सा मौसम आपको पसंद है और वो किस लिए पसंद है। देखिए ऊपर मौसमों का ज़िक्र है कि कौन कौन सा मौसम जो है वो किस तरह का है। स्प्रिंग, समर, ऑटम और विंटर, चार मौसम है। अपने क्लासमेट से डिस्कस करना है कि आपको कौन सा मौसम पसंद है और जो आपको मौसम पसंद है उसके बारे में आपने थ्री रीज़न्स बतानी है कि कौन सा मौसम आपको पसंद है। तो यहाँ मैंने लिखा है my opinion I think that winter is the best season there are three reasons why I have this opinion. Reason number one है firstly the days are shorter and the nights get longer, क्योंकि इसके दिन छोटे होते हैं और रातें लंबी होती हैं और इंसान अच्छी तरह से आराम कर सकता है और अपनी नींद भी पूरी कर सकता है। रीज़न नंबर टू, सेकेंडली जहाँ लिखा हुआ है dry fruit, coffee and tea enjoyed during winter, कि विंटर सीज़न में हम ड्राई फ्रूट को भी इंजॉय कर सकते हैं, कॉफ़ी और टी वगैरह को हम अच्छी तरह से इंजॉय कर सकते हैं जो कि समर सीज़न में नहीं कर सकते। रीज़न नंबर थ्री है I like the wear my warm clothes, कि मैं सर्दियों में अपने वार्म क्लॉथ्स को, चूँकि मुझे वार्म क्लॉथ्स पसंद है तो इसलिए मैं उन्हें सर्दियों में पहन सकता हूँ। ये मेरी चॉइस है कि मुझे कौन सी चीज़ पसंद है, तो मुझे लाइट क्लॉथ्स की बजाय वार्म क्लॉथ पसंद है, तो चूँकि विंटर सीज़न में हम पहन सकते हैं इसलिए मुझे विंटर सीज़न पसंद है। कंक्लूजन क्या है, finally winter is definitely the best season, यानी जिसको विंटर सीज़न पसंद है वो तो उसके लिए तो डेफिनेटली वही सीज़न अच्छा है और हर जो बच्चा है वो अपनी चॉइस के मुताबिक इसको लिख सकता है कि उसे कौन सा सीज़न पसंद है और इसकी थ्री रीज़न्स भी।